इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्लास टेंथ की एक्सरसाइज 4.2 का क्वेश्चन नंबर थर्ड, यानी कि क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का ये थर्ड पार्ट रहेगा। पहले दो पार्ट्स को हम अपलोड कर चुके हैं, अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, आप उनको जा करके देख सकते हैं। तो हमारे पास में क्वेश्चन है under root two x square plus seven x plus five under root two is equals to zero. इसको हमको रूट्स फाइंड आउट करने हैं। तो सबसे पहले रूट्स फाइंड आउट करने के लिए आपको क्या करना होता है, जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट होता है उसका और जो सी टर्म होता है यानी कि यानी कि कांस्टेंट टर्म उसका मल्टीप्लाई करना होता है। तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है अंडर रूट टू, तो हमने अंडर रूट टू ले लिया। इसके अलावा हमारा जो सी टर्म है यानी कांस्टेंट टर्म है वो है हमारा फाइव अंडर रूट टू, तो हमने इसको ले लिया। तो इसका जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको पता है अंडर रूट टू मल्टीप्लाई में अंडर रूट टू, तो ये हमारा हो जाता है टू और रूट हमारा हट जाता है, तो ये आ जाएगा हमारा टू मल्टीप्लाई में फाइव। तो जब हम टू का मल्टीप्लाई फाइव में करेंगे तो हमारी वैल्यू आएगी स्टूडेंट्स टेन। अब हम देखते हैं इसके हमको प्राइम फैक्टर्स करने हैं। तो प्राइम फैक्टर्स करने के लिए हम ये बॉक्सेस बना लेते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे ये टू से डिविजिबल है, तो टू से डिविजिबल है तो ये फाइव टाइम गया, और ये फाइव से डिविजिबल है तो ये वन टाइम गया। तो हमारी वैल्यूज आ चुकी हैं स्टूडेंट्स फाइव एंड टू। अब हमें क्या करना होता है, इनको ऐड करके या फिर सब्ट्रैक्ट करके, यानी इन वैल्यूज को ऐड करके या फिर सब्ट्रैक्ट करके हमको मिडिल वैल्यूज लानी होती है, यानी कि जो सेवन एक्स है वो लाना है। तो हमें पता है इसको हम लिख सकते हैं five x plus two x. तो देखते हैं आगे का स्टेप। तो स्टूडेंट्स हमने यहाँ लिख लिया है under root two x square, यानी इसको एज इट इज रखा। हमने सेवन एक्स को स्प्लिट कर दिया फाइव एक्स और टू एक्स में, जो हमने यहाँ से देखा। इसके अलावा हमारा बचा फाइव अंडर रूट टू। अब स्टूडेंट्स हमको इसमें से कॉमन लेना देखना है कि इसमें से हम क्या कॉमन ले सकते हैं, तो देख लेते हैं। यहां से हम कॉमन ले सकते हैं स्टूडेंट्स एक्स, तो इन दोनों टर्म में से हमने कॉमन लिया एक्स। जब एक्स कॉमन आ गया तो हमारा बचेगा अंडर रूट टू एक्स। देखिए जब आप x का मल्टीप्लाई x से करेंगे तो x स्क्वायर हो जाएगा, यानी हमारा जो वैल्यू है वो करेक्ट है। और x का मल्टीप्लाई जब आप फाइव से करेंगे तो फाइव एक्स आ जाएगा, यानी कि मल्टीप्लाई करने के आफ्टर में भी हम चेक कर सकते हैं यही वैल्यूज हमको मिलने वाली हैं। अगला स्टेप होता है स्टूडेंट, जो वैल्यू हमारी यहाँ आ चुकी होती है उस वैल्यू को हम यहाँ पे लिख सकते हैं, क्योंकि ये दोनों वैल्यूज हमेशा सेम रहती हैं।
अब स्टूडेंट्स हमको देखना है यहाँ पे क्या है, तो यहाँ पे अंडर रूट टू आएगा। क्यों अंडर रूट टू आएगा? क्योंकि जब आप देखिए, जब आप अंडर रूट टू का मल्टीप्लाई अंडर रूट टू से करेंगे तो स्टूडेंट्स आपका आ जाएगा टू, और यहाँ x पहले से मौजूद है तो टू एक्स आ जाएगा, जो वैल्यूज ऊपर दी हुई हैं। तो यानी कि हमारा जो आंसर है यहाँ तक वो करेक्ट है। अगला स्टेप देखते हैं। तो अगले स्टेप में स्टूडेंट्स क्या होता है, ये वैल्यू यानी under root two x plus five और यहाँ पर भी under root two x plus five है, या तो ये जीरो होंगी या फिर हमारा x plus under root two ये जीरो होगा। तो हमने इन दोनों वैल्यूज को यहाँ पे लिख लिया है। अब स्टूडेंट्स इन दोनों में से कोई वैल्यू जीरो हो सकती है। तो देखिए सबसे पहले हम यहाँ से x की वैल्यू निकालेंगे और एक वैल्यू हम यहाँ से x की निकालने वाले हैं। तो देखते हैं क्या वैल्यू आएगी। तो x की वैल्यू स्टूडेंट्स आएगी, जब हम 5 को राइट हैंड साइड में ले जाएंगे तो माइनस का 5 हो जाएगा और अंडर रूट टू जो है वो मल्टीप्लाई में है तो ये डिवाइड में हो जाएगा। तो x का यानी पहला रूट आ चुका है हमारा five upon under root two and second root आ चुका है हमारा माइनस का अंडर रूट टू। तो यहाँ पे ये एंड ऑफ द क्वेश्चन जो हमारा वीडियो है ये एंड होता है। अगले वीडियोस के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आगे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो thank you for watching this video, धन्यवाद।